नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चरणप्रीत, आप देख रहे हैं Automation Training Hindi। आज हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कि जब हम कोई नया Project बना रहे हैं, किसी नई मशीन का प्रोग्राम कर रहे हैं या कोई नया पैनल बना रहे हैं, तो उसके अंदर हमें कैसे डिसाइड करना है कि कौन सी PLC हमें लगानी है। तो ये हमारा वीडियो जो फोकस होने वाला है इस वीडियो का, वो होगा PLC selection क्राइटेरिया के ऊपर। यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि कैसे हमें एक PLC को सिलेक्ट करना चाहिए जो हमारे एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग सूटेबल हो और हम जो काम करना चाह रहे हैं वो प्रॉपरली परफॉर्म हो। जैसे कि आप सभी जानते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के PLC के मैन्युफैक्चरर हैं, जैसे Delta, Omron, Siemens, Mitsubishi, Allen Bradley, Nexgen. ये सभी क्या हैं, ये डिफरेंट डिफरेंट मैन्युफैक्चरर हैं जो PLC बनाते हैं। और भी बहुत सारे मैन्युफैक्चरर हैं, स्नाइडर, एबीबी। अब इन PLC के लिए अलग-अलग इनके सॉफ्टवेयर इस्तेमाल होते हैं प्रोग्रामिंग के लिए। जैसे delta के लिए अलग सॉफ्टवेयर इस्तेमाल होता है, mitsubishi के लिए जी एक्स वर्क्स का इस्तेमाल होता है, डब्ल्यू पी एल सॉफ्ट का इस्तेमाल delta के लिए होता है, सी एक्स प्रोग्रामर ओमरोन के लिए इस्तेमाल होता है, T I A portal, R S Logix. तो ये सारे क्या हैं, ये अलग-अलग सॉफ्टवेयर हैं जो अलग-अलग मैन्युफैक्चरर हैं, उनकी जो PLC होती है उनको प्रोग्राम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इतने सारे PLC मैन्युफैक्चरर बना रहे हैं, इतने सारे अलग-अलग सॉफ्टवेयर हैं, हमें कौन सा PLC लगाना चाहिए, ये कैसे डिसाइड होगा, इसके बारे में बात करते हैं। तो जनरली अगर देखा जाए तो मोस्टली जो PLC मैन्युफैक्चरर हैं, जो PLC के मेक हैं, वो 6-7 हमारे मेक जो मोस्ट पॉपुलर हैं वो इस्तेमाल में होते हैं। जैसे mitsubishi की PLC हमारी मोस्टली जो है इस्तेमाल की जाती है। उसके बाद हमारी siemens की PLC भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है मशीनों के अंदर, ओमरोन की PLC इस्तेमाल होती है, delta की PLC भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है, नेक्सजेन की PLC का इस्तेमाल किया जाता है, एलन ब्रैडली की PLC का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये जो अलग-अलग PLC हैं, ये अलग-अलग डिफरेंट मैन्युफैक्चरर के द्वारा बनाई गई हैं, तो इनमें से कैसे पता चलेगा कि कौन सी लगानी है। ये मैंने कुछ पॉपुलर मेक यहाँ पे लिए हैं जो मोस्ट पॉपुलर हैं, जो जनरली इस्तेमाल होता है जिनका। तो कैसे आप सेलेक्ट करोगे इन सारों के अंदर से कि भी कौन सा आपके लिए सही है और कौन सा आपके लिए बेनिफिट आपको ज़्यादा से ज़्यादा देगा। तो देखिए, जब भी हम किसी मशीन को प्रोग्राम कर रहे हैं, उसका पैनल हम डिज़ाइन कर रहे हैं, तो हमें डिसाइड कर लेना है कि हमारी जो पावर रहने वाली है PLC की वो क्या रहने वाली है। तो एक तो हम उस बेस पे क्लासिफिकेशन कर सकते हैं, किस बेस पे, कि PLC selection on the basis of power, कि जो PLC की मेन पावर है, मैं इनपुट पावर सप्लाई की बात कर रहा हूँ, जहाँ से PLC को पावर मिलेगी चलने के लिए, जहाँ से PLC के अंदर पावर आएगी, मेन पावर, उसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो उस बेस पे आप सिलेक्ट कर सकते हो कि आपको कौन सा PLC लेना है। तो जनरली ये दो टाइप के आते हैं, या तो आपको एसी पावर लेना है जो हमारे 220 वोल्ट 110 वोल्ट का आता है, या फिर हमें डीसी पावर लेनी है जो हमारी 24 वोल्ट पावर सप्लाई जनरली इस्तेमाल की जाती है। तो फर्स्टली आपको डिसाइड करना है जब भी आप एक पैनल बना रहे हो कि आपकी जो PLC की ऑपरेटिंग पावर है उसकी रिक्वायरमेंट क्या है। मान लीजिए आप कोई ऐसा पैनल बना रहे हो कि आपको लगता है कि यार 24 वोल्ट मेरे लिए सही रहेगा यहाँ पे, तो आप 24 वोल्ट का पावर सप्लाई वाला PLC लीजिए। आपको लगता है कि नहीं यार 220 वोल्ट मेरे को यहाँ पे ईजिली मिल जाएगा तो मैं 220 वोल्ट का यूज़ करूँगा, तो आप 220 वोल्ट पावर लीजिए। ऐसी किसी जगह पे मशीन आपकी लग रही है जहाँ पे आपका इन्वायरमेंट सही नहीं रहने वाला है, आपकी पावर स्टेबल नहीं रहने वाली है, तो आप 24 वोल्ट पावर डीसी वाली है उसको यूज़ कर लीजिए, क्योंकि इससे क्या एसएमपीएस से आपकी 24 वोल्ट मिलेगी, तो आपके जो डिस्टोर्शन वगैरह है, जो आपका नॉइस वगैरह है इनपुट पावर के अंदर, एसी के अंदर, वो आपका PLC को इफेक्ट नहीं कर पाएगा। तो इस तरीके से आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको एसी चाहिए या डीसी चाहिए। ऐसा कुछ नहीं है कि एसी लगाओगे तो कुछ बेनिफिट मिलेगा, डीसी लगाओगे तो कुछ बेनिफिट नहीं मिलेगा, ड्राबैक होगा। आपकी जो एप्लीकेशन है, आपकी जो रिक्वायरमेंट है, उसके अकॉर्डिंग आप चूज कीजिए। या तो आप एसी लगाइए या आप डीसी लगाइए, आप कोई सी भी लगा सकते हो। अगला जो क्लासिफिकेशन हम कर सकते हैं कि आपका जो इनपुट और आउटपुट टाइप है वो क्या रहने वाला है PLC के अंदर। देखिए ये डिसाइड होगा आपकी मशीन के ऊपर कि आप मशीन आप एक बना रहे हो वो सारी की सारी डिजिटल मशीन है, उसके अंदर सिर्फ आपके सिलेंडर चलेंगे, वाल वगैरह ऑपरेट होंगी और मोटर जो है वो फिक्स स्पीड पर रोटेट होंगी। तो उसके लिए आपको क्या चाहिए, डिजिटल वाली आपको PLC चाहिए जिसके अंदर आपके डिजिटल आईओ काम करेंगे। यहाँ पे आपको एनालॉग की रिक्वायरमेंट नहीं है तो आप एनालॉग नहीं लोगे। क्यों? क्योंकि जितनी ज़्यादा आप फंक्शन PLC के अंदर लोगे उतनी ज़्यादा आपकी कॉस्ट बढ़ेगी। तो आपकी रिक्वायरमेंट अगर डिजिटल की है, जैसे आपके सिलेंडर वगैरह लगे हुए हैं, मोटरें लगी हैं या कुछ इंडिकेटर वगैरह आपके चल रहे हैं, जहाँ पे आपका सारा काम डिजिटल हो रहा है, रिले वगैरह आपके इस्तेमाल होने हैं सारे, तो आप क्या लोगे, डिजिटल आईओ वाली लोगे। दूसरा, अगर आपका रिक्वायरमेंट एनालॉग का है, मान लीजिए आपका लोड सेल लगा हुआ है, एलवीडीटी आपका मशीन के अंदर इस्तेमाल होगा, या आपका कोई एनालॉग प्रेशर की आपको मॉनिटरिंग करनी है, या एनालॉग आपको एयर प्रेशर की मॉनिटरिंग करनी है, फ्लूइड की मॉनिटरिंग करनी है, किसी गैस की, नाइट्रोजन की, एक्स वाई जेड जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हो वहाँ पे आपको एनालॉग मॉनिटरिंग करनी है, तो आप क्या लोगे वहाँ पे, एनालॉग टाइप IOPLC लोगे। तो ये क्राइटेरिया हो गया आपकी मशीन के ऊपर कि आप जो मशीन बनाने जा रहे हो, जो पैनल आप बनाने जा रहे हो, उसके अंदर जो आपकी इनपुट आउटपुट है उसके अकॉर्डिंग लोगे। सिंपल सी बात है भाई, अगर डिजिटल लगी है तो डिजिटल लोगे, एनालॉग वाली क्यों लोगे जब जरूरत ही नहीं है। अगर लोगे तो पैसे बढ़ जाएंगे बिना बात के, तो बिना बात के पैसे तो बढ़ाने नहीं है हमें, इसलिए जो रिक्वायरमेंट है उसी के अकॉर्डिंग लेनी है। अगर डिजिटल इनपुट आउटपुट यूज़ हो रखे हैं तो डिजिटल इनपुट आउटपुट वाली लेनी है, और अगर एनालॉग इनपुट आउटपुट है उसके अंदर तो हमें एनालॉग इनपुट आउटपुट वाली लेनी है। तो इस तरीके से हमें अपना सिलेक्ट कर लेना है। डिजिटल इनपुट टाइप है तो इसके अंदर हमें और एक क्लासिफिकेशन थोड़ा सा और कर सकते हैं डिजिटल आईओ में कि अगर आपको डिजिटल इनपुट की रिक्वायरमेंट है तो डिजिटल इनपुट टाइप लीजिए, एनालॉग आउटपुट है तो साथ में एनालॉग आउटपुट ले लीजिए, डिजिटल आउटपुट की रिक्वायरमेंट है तो डिजिटल आउटपुट लीजिए, एनालॉग इनपुट की रिक्वायरमेंट है तो साथ में एनालॉग इनपुट लीजिए, एनालॉग आउटपुट की रिक्वायरमेंट है तो एनालॉग आउटपुट लीजिए। ये मैं क्या बता रहा हूँ, ये मैं बता रहा हूँ कि PLC के अंदर ऐसा होता है कि आपको सिर्फ डिजिटल इनपुट चाहिए और आउटपुट में क्या चाहिए, एनालॉग चाहिए। तो इनपुट में तो एनालॉग की जरूरत नहीं है, बट आउटपुट में एनालॉग की जरूरत है। तो मैं क्या लूंगा, डिजिटल इनपुट और एनालॉग आउटपुट टाइप PLC लूंगा। अब रिक्वायरमेंट दूसरी समझिए, दूसरी रिक्वायरमेंट ही आ गई कि मेरे को एनालॉग इनपुट की जरूरत है, बट जो मेरी आउटपुट है वो क्या होंगी, वो डिजिटल होंगी। तो मैं कौन सी PLC लूंगा, मैं लूंगा एनालॉग इनपुट डिजिटल आउटपुट। तो इस तरीके से हमें डिसाइड करना है, जो मैंने आपको बताया digital input, digital output, analogue input, analogue output type, कि आपकी जो रिक्वायरमेंट है उसी को लेना है। अब आपके पास ऐसा हो रखा है कि आपको एनालॉग इनपुट चाहिए, सिर्फ एनालॉग आउटपुट की जरूरत नहीं है, और आप बिना बात के एक एनालॉग मॉड्यूल उसके अंदर आउटपुट का लगा दे रहे हो, तो वो आपको कुछ इस्तेमाल होने वाला नहीं है, वो सिर्फ आपकी कॉस्ट ही बढ़ाएगा। तो आपको क्या देखना है, एनालॉग या डिजिटल, आपका जो भी इनपुट आउटपुट टाइप है उसके अकॉर्डिंग आपको PLC को देखना है। अगला आप सिलेक्ट कर सकते हो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, कि आपको आती कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। मान लीजिए अब आपको लैडर में प्रोग्राम करना है और आप जो PLC रिक्वायरमेंट कर रहे हो, आप वो कह रहे हो कि मेरे को एसएफसी चाहिए या मेरे को आईएल चाहिए, अलग अलग चाहिए, तो उसका कुछ फ़ायदा नहीं है। तो आपको डिसाइड कर लेना है कि जो भी आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती है, जैसे आपको लैडर आती है तो आप लैडर बेस्ड PLC लो कि जिसके अंदर लैडर सपोर्ट करता हो। आपको इंस्ट्रक्शन लिस्ट आईएल आता है तो आईएल वाली लो, आपको एस एस टी आता है तो एस टी लो, आपको एफ बी डी आता है फंक्शन ब्लॉक डायग्राम तो एफ बी डी लो, अगर आपको एस एफ सी आता है तो एस एफ सी लो। मतलब जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको आती है उस प्रोग्रामिंग वाली लैंग्वेज वाली PLC को चूज़ करो। अब आपको आती तो लैडर है, आपने ले ली इंस्ट्रक्शन लिस्ट या आपने ले ली एस टी वाली, आप प्रोग्राम ही नहीं कर पाओगे, तो आपको लिए वो चीज़ें डिफिकल्ट हो जाएंगी। तो ये सबसे ज़्यादा आपको ध्यान रखना है कि जिस भी लैंग्वेज में आप प्रोग्राम करना आता है आपको, जो भी आपकी लैंग्वेज में आपकी कमांड है उसी वाली प्रोग्रामिंग आप लैंग्वेज आपको लेनी है। अब मान लीजिए आपको लैडर आता है तो आप ऐसी PLC लो बस जिसके अंदर लैडर आपको बेसिक मिल जाए, दूसरी हो या ना हो आपको उससे क्या फ़र्क पड़ता है। अगर आप और दूसरी लैंग्वेज की डिमांड करोगे कि मेरे को ये भी चाहिए ये भी चाहिए, तो उससे फिर आपकी कॉस्ट बढ़ जाएगी। तो आपको जो भी लैंग्वेज आती है उसके अकॉर्डिंग आप अपना PLC को सिलेक्ट करो जिसमें भी अब आपको प्रोग्राम करना है। दूसरा आप कर सकते हो कम्युनिकेशन टाइप पे। अब मान लीजिए आपको PLC को कम्युनिकेट करना है, आप एक ऐसी मशीन बना रहे हो जिसके अंदर आपका जो कम्युनिकेशन होगा वो आर एस टू थ्री टू पे होगा, तो आपको क्या लेना है, ऐसा PLC लेना है जिसके अंदर आर एस टू थ्री टू आपका कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल हो। जैसे हम जनरली प्रिंटर वगैरह जोड़ते हैं, अपने स्कैनर वगैरह जोड़ते हैं, वो आर एस टू थ्री टू पे जोड़ते हैं। तो आपको अपनी कम्युनिकेशन की रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखना है कि अगर आप मशीन में आर एस टू थ्री टू इस्तेमाल कर रहे हो तो वो P L C R S two three two support करता हुआ होना चाहिए। पता चले आपने ऐसा PLC ले लिया जो उस कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल को सपोर्ट ही नहीं करता और आपकी उसको रिक्वायरमेंट है, तो आपका प्रोग्राम नहीं बन पाएगा, आपकी मशीन नहीं चल पाएगी। तो जनरली जो मेन मेन कम्युनिकेशन है, जैसे आर एस टू थ्री टू हो गया, आपका आर एस फोर टू टू हो गया, R S four eight five हो गया, आपका टी सी पी I P जो हमारा मोस्टली यूज़ होता है ईथरनेट वाला वो हो गया, या आपका मोडबस हो गया, या आपका प्रोफिनेट हो गया। तो जो भी कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल की आपकी रिक्वायरमेंट है मशीन को प्रोग्राम करने के लिए कि आपके ऐसे डिवाइसेस लगे हुए हैं, उनको आर एस टू टू चाहिए, उनको आर एस फोर एट फाइव पे वो कम्युनिकेट करेंगे, वो टी सी पी पे कम्युनिकेट करेंगे, मोडबस पे कम्युनिकेट करेंगे, जो भी आप मॉडल सेलेक्ट करो उसके अंदर वो कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल सपोर्टेड होना चाहिए, वो उसको सपोर्ट करता हुआ मॉडल होना चाहिए। अगर आप वो मॉडल नहीं रहोगे तो आपका काम नहीं हो पाएगा। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आप जब मशीन बना रहे हो तो उसके अंदर तो डिवाइस लगेंगे, उनकी इंटरफेसिंग कैसे होगी, इंटरफेसिंग के लिए जो कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है PLC उसको सपोर्ट करता हो। अगला देख लेते हैं on the basis of memory. अब आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि आपका जो प्रोग्राम है वो कितना बड़ा बनेगा, आपकी जो प्रोग्राम की स्टोरेज कैपेसिटी है वो कितनी चाहिए, आपको वो ध्यान रखना है। पहले एस्टिमेट थोड़ा सा लग जाता है जब हम प्रोग्रामिंग करते हैं, तो आप कोई भी किसी भी PLC पे काम कर रहे हो तो उसमें आपको पता लग जाएगा कि इतना बड़ा प्रोग्राम से इतनी मेमोरी मेरी रिक्वायर होती है, और मैनुअल से आपको पता चल जाएगा कि इसके अंदर इतनी मेमोरी आपकी दी गई है। तो आपको एक एस्टिमेट ले लेना है कि मेरा प्रोग्राम इतना लेंथ चलेगा और ये इतना बड़ा इसके अंदर है, तो हमारा यहाँ पे स्टोरेज कैपेसिटी इनफ रहेगी। दूसरा आपका स्कैन टाइम या रिस्पॉन्स टाइम। अब आपको कहीं हाई स्पीड आउटपुट की रिक्वायरमेंट है और आपने PLC जो है वो ले लिया है ऐसा कि रिले टाइप आउटपुट है जो वो PLC ले लिया आपने, और वहाँ पे आप सोच रहे हो कि आपको रिस्पॉन्स टाइम बढ़िया मिलेगा, आपका फटाक फटाक सारे काम होंगे, तो वो चीज़ें नहीं हो पाएंगी। तो आपको सेलेक्ट करते हुए इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि आपका प्रोग्राम कितना बड़ा बनेगा और आपका जो रिस्पॉन्स टाइम है वो कितना चाहिए आपको, कहाँ से आपका काम हो जाएगा। तो एक ये भी हमारा सिलेक्शन का क्राइटेरिया रहता है, इसको भी हमें ध्यान रखना चाहिए। दूसरा आपको ध्यान रखना है कि आपको आउटपुट क्या चाहिए PLC के अंदर। मान लीजिए अब आपके सिंपल डिजिटल ऑपरेशन है, हाई स्पीड नहीं है, तो आप सिंपल रिले टाइप PLC ले सकते हो। अब आपकी रिक्वायरमेंट हाई स्पीड की है, मान लीजिए आपको हाई स्पीड ऑपरेशन कहीं पे परफॉर्म करने हैं, आपको हाई स्पीड पल्सेस चाहिए, तो आपको ट्रांजिस्टर टाइप आउटपुट की PLC की जरूरत पड़ेगी, तो आपको ट्रांजिस्टर टाइप आउटपुट PLC लेनी है। यही काम अगर आपको एसी के अंदर करना है तो आपको ट्रायक टाइप लेनी है। डीसी के अंदर अगर हाई स्पीड स्विचिंग करनी है तो ट्रांजिस्टर टाइप, एसी के अंदर अगर हाई स्पीड स्विचिंग करनी है तो ट्रायक टाइप। ये सारे क्या होते हैं, relay type, transistor output, triac. अगर ये चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही तो चैनल पे और बहुत सारे वीडियो पड़े हैं, वो वीडियो जाके देखिए। PLC बेसिक प्रोग्रामिंग कोर्स पड़ा हुआ है फ्री में, जो वो part one, part two, part three है, वो सारे वीडियो देखिए, आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। आज हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो डिस्कस कर रहे हैं कि जब PLC लगानी है तो क्या ध्यान रखना है। तो आउटपुट का भी हमें ध्यान रखना है कि हमारी जो आउटपुट है वो कौन सी टाइप चाहिए हमें। अगर हाई स्पीड चाहिए तो क्या लगाऊंगा, ट्रांजिस्टर लगाऊंगा। अगर नॉर्मल है, इतनी ज़्यादा स्पीड की रिक्वायरमेंट नहीं है, हाई स्पीड मतलब within millisecond, within one millisecond response time चाहिए, उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो नॉर्मल अगर है आपका, आपका आधे सेकंड में, एक सेकंड में काम हो रहे हैं आपके, ठीक है, तो आप कौन सी ले सकते हो, रिले आउटपुट ले सकते हो। और अगर विद इन मिली सेकेंड आपकी रिक्वायरमेंट है तो आपको कौन सी लेनी है, ट्रांजिस्टर टाइप लेनी है।
तो ये था अकॉर्डिंग टू आउटपुट कि आपको इसको भी ध्यान में रखना है। दूसरा, आपकी इनपुट की वायरिंग के क्या मेथड है। अब मान लीजिए आप किसी मशीन में PLC लगा रहे हो, आपने जो सेंसर है वो सारे सिलेक्ट कर लिए एनपीएन, तो आपको PLC भी उसी टाइप का लेना है, या फिर आपने सेंसर सेलेक्ट कर लिए पीएनपी तो आपको PLC भी उसी टाइप का लेना है। अगर आपके सेंसर डिफरेंट हो जाएंगे और PLC आप डिफरेंट टाइप की ले लोगे तो आपका काम बनने वाला नहीं है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपके एनपीएन सेंसर हैं तो आपको सिंक टाइप PLC लेना है, और अगर आपके पीएनपी सेंसर हैं तो आपको सोर्स टाइप PLC लेना है, या फिर आप दोनों, बहुत सारी PLC ऐसी आती हैं जिसके अंदर सिंक और सोर्स दोनों टाइप के इनपुट दिए जाते हैं। आप चाहे तो उसको सिंक के अंदर प्रोग्राम कर सकते हो, सिंक के अंदर वायरिंग कर सकते हो, या चाहो तो आप सोर्स के अंदर वायरिंग कर सकते हो। और बहुत सारी डेडिकेटेड PLC भी आती हैं जिसके अंदर सिर्फ सिंक का ऑप्शन है तो सिंक के अंदर ही वायरिंग होगी, और जिसके अंदर अगर सोर्स का ऑप्शन है तो सोर्स के अंदर ही वायरिंग होगी। तो आपको देख लेना है अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कि आपके सेंसर किस टाइप के हैं, सिंक टाइप के हैं, एनपीएन है तो सिंक लीजिए, पीएनपी है तो सोर्स लीजिए, और अगर दोनों का लेना चाहते हो तो बहुत सारे मॉडल दोनों भी सपोर्ट करते हैं, आप बोल सकते हो कि मेरे को वो दीजिए जिसमें सिंक और सोर्स दोनों को सपोर्ट करता है। तो ये इनपुट वायरिंग का भी आपको ध्यान रखना है कि on the basis of input wiring आप PLC को कैसे सिलेक्ट करोगे। दूसरा आपको देखना है साइज के अकॉर्डिंग। अब मान लीजिए आपका कोई छोटा सा बेसिक मशीन आप बना रहे हो तो आपको कॉम्पैक्ट टाइप PLC ले लेनी है जहां पे आपकी स्पीड विपीड की ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है। अब अगर आप कोई ऐसी मशीन बना रहे हो जहाँ पे आपको कम्युनिकेशन की भी रिक्वायरमेंट है, हाई स्पीड आउटपुट भी चाहिए आपको, बहुत सारे इनकोडर लगे हैं, सर्वो लगे हैं, प्रिंटर लगा है, स्कैनर लगा है और नेटवर्किंग हो रखी है, तो आपको मॉडुलर टाइप PLC को चूज़ करना है, क्योंकि modular type PLC compact type PLC से एडवांस होती है। तो आपको ये देखना है कि आपकी काम किससे हो जाएगा, कॉम्पैक्ट से हो जाएगा या मॉडुलर की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। ये आपका टोटली डिपेंड करेगा एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग। अगर सिंपल एप्लीकेशन है कॉम्पैक्ट लीजिए, कॉम्प्लिकेटेड है, बहुत बड़ी मशीन है, नेटवर्किंग वगैरह करनी है, सर्वो ज़्यादा ऑपरेट करने हैं, चार पांच सर्वो चलाने हैं आपको, प्रिंटर, स्कैनर, ये सारी चीज़ें जोड़नी है, तो आप मॉड्यूलर टाइप लीजिए। और सिंपल अगर सिलेंडर वगैरह ऑपरेट करने हैं, मोटरें हैं, सोलनॉइड वाल्व वगैरह हैं, ये सारी चीज़ें हैं, तो आपका काम कॉम्पैक्ट से भी हो जाएगा। तो आपको साइज़ का भी ध्यान रखना है PLC select करते हुए। ये था PLC selection के बारे में कि कैसे हमें PLC को सिलेक्ट करना है, क्या-क्या हमारा क्राइटेरिया रहता है। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। मैंने यहाँ पे ओवरव्यू दिया है, आपको ये चीज़ नहीं समझ में आई कि कॉम्पैक्ट क्या है, मॉडुलर क्या है, सोर्स क्या है, सिंक क्या है, रिले क्या है, ट्रांजिस्टर टाइप क्या है, तो ये बहुत सारे वीडियो चैनल पे पड़े हैं, वहाँ पे ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर रखी हैं, आप वो जाके देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। Thank you.